जब भी बात टीवी की संस्कारी बहू और पत्नी की आती है तो उनमें एक नाम अभिनेत्री हिना खान का भी शुमार होता है, जिन्होंने स्टार प्लस के शो ये रिश्ता क्या कहलाता है में अक्षरा बहू के किरदार में एक बेहद ही संस्कारी बहू और पत्नी का किरदार निभाया था, जो अपने परिवार से बहुत प्यार करती हैं। इनके इस किरदार से लोग इतने प्रभावित हुए थे कि वह भी इनकी ही तरह ही अपनी पत्नी की तलाश करने लगे थे। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जहां आम लोग इनकी तरह पत्नी की तलाश करने लगे थे, वहीं टीवी के कई मशहूर अभिनेता तो इन्हें ही अपनी पत्नी बनाना चाहते हैं, इनसे शादी करना चाहते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, वह सभी अभिनेता इनके इस अवतार से इतना प्रभावित हुए कि इनसे शादी करने का बना चुके हैं मन। आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको टीवी के उन्हीं मशहूर अभिनेताओं से रूबरू कराने जा रहे हैं जो करना चाहते हैं हिना खान से शादी। तो आइए जानते हैं कौन है वह अभिनेता। नंबर वन, मोहम्मद नाजीम। हिना खान से शादी करने वालों की लिस्ट में सबसे पहले नाम मोहम्मद नाजीम का आता है। खबरें आई थी कि इन्होंने कहा था कि ये हिना खान से शादी करना चाहते हैं, वे इन्हें बहुत पसंद करते हैं, एक एक्टर होने के नाते और एक लव के तौर पर भी, इसलिए ये उन्हें अपना हमसफ़र बनाना चाहते हैं। जिसके बाद इस बारे में इन्हें पूछा गया कि आप क्या वाकई हिना से शादी करना चाहते हैं, तो इन्होंने जवाब दिया, ऐसा किसने बोला, ये झूठ है, वह अच्छी एक्ट्रेस हैं, पर इन्होंने उनसे शादी करने के बारे में नहीं सोचा है। वह पहले से ही अपनी long time girlfriend Sheena Seth के साथ सगाई कर चुके हैं और उनसे शादी करने वाले हैं। ऐसे में इन खबरों से इनका बसने वाला घर भी उजड़ जाएगा। ऐसी खबर फैलाना बंद कर दी please. Number two, Rocky Jaiswal. Rocky तो हिना खान के दीवाने हैं और उनसे जल्द ही शादी करना चाहते हैं। सभी जानते हैं कि रॉकी जायसवाल पिछले काफी सालों से हिना खान को डेट कर रहे हैं। इन बीते सालों में इन्होंने हिना खान को अच्छे से जान लिया है, जिसके चलते अब इनका प्यार उनके लिए काफी बढ़ चुका है। इसलिए तो ये अब उनके साथ जल्द से जल्द शादी कर सेटल होना चाहते हैं। नंबर थ्री, अविनाश सचदेव। कभी रुबीना के साथ शादी करने के वादे करने वाले अभिनेता अविनाश सचदेव भी हिना खान के साथ शादी करना चाहते हैं। खबरों के अनुसार इन्होंने एक बार कहा था कि इन्हें हिना बहुत पसंद है। एक तो वह इतनी अच्छी अदाकारा और ऊपर से इतनी सुंदर, बस इसी बात पर ये इन्हें अपना दिल दे बैठे थे और अब ये इनके इतने दीवाने हो गए हैं कि उनसे शादी करना चाहते हैं। पर हाल ही में इन्होंने इस बात पर बयान दिया है कि इन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा है, ये सब बातें र्यूमर है। पता नहीं ये बातें कौन फैला रहा है। बेशक वह बेहद अच्छी एक्ट्रेस है, पर मैं ऐसे कैसे कह सकता हूँ, ये सब बातें इन्हें बदनाम करने के लिए फैलाई जा रही है। नंबर फोर, मोहसिन खान। इस लिस्ट की आखिरी कड़ी में सभी के चहेते मोहसिन खान का नाम शुमार है, जो करना चाहते हैं हिना खान से शादी।
जो कभी इनकी ऑन स्क्रीन सास रही थी, अपनी उसी ऑन स्क्रीन सास से ये शादी रचाना चाहते हैं। और ये बात आज टीवी इंडस्ट्री की सबसे बड़ी गॉसिप बन चुकी है, जिसके बाद मोहसिन ने इस बात पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि ये खबर जब मैंने सुनी तब मुझे बहुत हँसी आई। आखिर मुझे बिना बताए ही लोग मेरी मर्जी बता रहे हैं कि मैं हिना खान से शादी करना चाहता हूँ। वो मुझसे उम्र में काफ़ी बड़ी हैं और मैं उनका बहुत सम्मान करता हूँ। ऐसी बातें फैलाकर आप लोग इनके सम्मान को ठेस पहुँचा रहे हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि हिना अगर इनमें से किसी को अपना हमसफ़र चुनती तो किसके साथ इनकी जोड़ी सबसे ज़्यादा अच्छी लगती? आप हमें अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएँ। साथ ही टीवी इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।